हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका EXAM TIME में। दोस्तों, हम यहाँ पर जो सीरीज कंप्लीट कर रहे हैं वो है MPPSC मुख्य परीक्षा प्रश्न पत्र टू का पार्ट ए है और यहाँ पर आज हम देखेंगे लोकप्रशासन के बारे में और इसी सीरीज में ये हमारा दूसरा वीडियो है और यहाँ पर हम समझने का प्रयास करेंगे कि एग्जाम में किस प्रकार के प्रश्न बन सकते हैं। Three marker, three marker, five marker और इलेवन मार्कर के हिसाब से हम यहाँ पर कवर करेंगे। तो दोस्तों, आज हम यहाँ पर समझेंगे लोकप्रशासन का अर्थ, परिभाषा, लोकप्रशासन का क्षेत्र, प्रकृति एवं स्वरूप। तो आप सिलेबस देखोगे तो सिलेबस में भी कुछ इसी प्रकार के यहाँ पर पॉइंट लिखे हैं। तो आइए हम यहाँ पर देखते हैं किस प्रकार से हमने यहाँ पर नोट्स बनाए हैं। तो यहाँ पर हम थ्री मार्कर, फाइव मार्कर और इलेवन मार्कर के हिसाब से ही यहाँ पर पूरा पढ़ेंगे और उसी प्रकार से हमने यहाँ पर नोट्स बनाए हैं। तो दोस्तों, हम यहाँ पर सबसे पहले समझते हैं लोकप्रशासन। देखिए, इससे पहले वाले वीडियो में हम प्रशासन को कंप्लीट कर चुके हैं और अब हम आ जाते हैं लोकप्रशासन पर। तो इसे कहते हैं हम publicadministration. अब लोकप्रशासन का हम यहाँ पर थोड़ा सा अर्थ समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पर लोक को अलग कर दिया जाए और प्रशासन को अलग कर दिया जाए तो आप लोक का यहाँ पर अर्थ देखोगे सार्वजनिक या फिर जनता, यानी सार्वजनिक या फिर जनता से संबंधित होता है लोक, तो इसका अर्थ ये होता है। और प्रशासन का अर्थ होता है कि राज्य के अधिशासी कार्य, यानी कि राज्य के जितने भी नीति निर्माण या फिर नीतियों का क्रियान्वयन से संबंधित कुछ भी कार्य होता है तो वो वहाँ पर प्रशासन कहलाता है। अब जैसे कि अगर आपसे थ्री मार्कर में लोकप्रशासन की परिभाषा आपसे पूछी जाए तो आप ये वाली परिभाषा लिख सकते हो, ये वेरी शॉर्ट परिभाषा है तो आप इस प्रकार से लिख सकते हो, या फिर आप थ्री मार्कर में इतना पूरा भी आप यहाँ पर ये लिख सकते हो। आइए हम देखते हैं यहाँ पर लोकप्रशासन की परिभाषा। तो ऐसे सरकारी कार्यों का प्रशासन जो लोकहित में किया जाता है तो ये लोकप्रशासन कहा जाता है। ठीक है, तो ये सिंपल सी परिभाषा है, आप ये लिख सकते हो। तो आपको सिंपल से यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो लोकप्रशासन है वो लोकहित के लिए कार्य करेगा। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आप इस प्रकार भी समझ सकते हो, जैसे कि अगर इसे विस्तृत रूप में यदि देखा जाए तो लोकप्रशासन लोकहित के लिए सरकार द्वारा संगठित प्रयास है और जब प्रशासनिक सूत्रों तथा स्रोतों का प्रयोग लोकहित प्राप्त करने की दृष्टि से किया जाए, जिससे अधिकांश जनता का हित छुपा हो या फिर अधिकांश जनता उससे प्रभावित हो, तो वही लोकप्रशासन है। ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये हमें इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, क्योंकि देखिए हमें एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है और एग्जाम में जिस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं उस प्रकार को हमें यहाँ पर पढ़ना है। ठीक है दोस्तों, अब आ जाते हैं हम यहाँ पर अन्य परिभाषाएं। अब देखिए, अन्य परिभाषाएं में भी आपसे अलग-अलग जितने भी व्यक्ति हुए हैं तो उन्होंने लोकप्रशासन के बारे में क्या कहा है तो वो भी आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है। या फिर आप प्रशासन की अगर परिभाषा आती है तो इस प्रकार के किसी व्यक्ति का जो कोटेशन है वो भी वहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि अल्बर्ट साइमन ने कहा था कि लोकप्रशासन का अर्थ राष्ट्रीय या राज्य स्थानीय स्तर की सरकारों की कार्यपालिका, कार्यपालिका शाखाओं की क्रिया से है, यानी कि जो उनकी जो कार्यपालिका होती है, नीति का निर्माण और क्रियान्वयन। ठीक है, तो ये आपको कार्यपालिका में सिर्फ यही ध्यान रखना है, नीति का क्रियान्वयन तो शाखाओं की क्रिया से है। ठीक है, इतना सा आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, अल्बर्ट साइमन ने ये कहा था। और ये इन व्यक्तियों का नाम आपको विशेष तौर पर याद रखना है।
उसके बाद में अब आ जाते हैं हम यहाँ पर वुड्रो will Woodrow Wilson की बात करते हैं तो उनका एक लेख आया था the story of administration. तो the story of administration में उन्होंने बताया था कि लोक प्रशासन को स्वतंत्र विचार के रूप में स्वीकार किया है। इन्होंने क्या किया है, इसमें लोक प्रशासन को स्वतंत्र विचार के रूप में यहाँ पर स्वीकार किया है, यह आपको ध्यान रखना चाहिए। और उसके बाद में आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि जैसे कि वे कार्य एवं वे क्रियाएं सार्वजनिक होनी चाहिए, ठीक है, केवल सरकारी होना आवश्यक नहीं है, तो वही यहाँ पर लोक प्रशासन है। तो इन्होंने कहा था कि शासन या राजनीति, उनके जो कार्य हैं तो उनके जो कार्य होते हैं तो उनके दो प्रकार के कार्य होते हैं, शासन या राजनीति के दो कार्य होते हैं, एक तो नीति का निर्माण और नीति का क्रियान्वयन। तो इसे ही इन्होंने लोक प्रशासन माना है। तो इन्होंने किसे माना है, नीति के क्रियान्वयन को इन्होंने लोक प्रशासन यहाँ पर माना है। तो इस प्रकार से आप इनके यहाँ पर परिभाषा लिख सकते हो, वुड्रो विल्सन। अब यहाँ पर कुछ डायग्राम बनाकर भी हमने यहाँ पर समझाने का प्रयास किया है। देखिए जैसे कि शासन होता है, यानी गवर्नमेंट जो होती है तो वहाँ पर दो कार्य किए जाते हैं, जैसे कि नीति का निर्माण और नीति का क्रियान्वयन। यदि नीति का निर्माण होता है तो वो मूल्यों पर आधारित होता है, ठीक है। तो नीति का निर्माण कुछ मूल्य या फिर कुछ उद्देश्य पर आधारित होता है तो वो राजनीति शास्त्र के अंतर्गत उसे हम कह सकते हैं। उसके बाद में लक्ष्यों पर यदि आधारित है, लक्ष्यों पर आधारित है तो वो हमारा क्या होगा, लोक प्रशासन होगा। तो ये वुड्रो विल्सन का ही कहना था। तो ये अब लोक प्रशासन में भी दो प्रकार की चीज़ें होती हैं, एक विशेष के रूप में भी हम यहाँ पर लोक प्रशासन को देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों, और एक प्रक्रिया के रूप में भी। तो यदि आप विषय के रूप में देखोगे तो ये सामा-, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत आएगा, जैसे कि जिसमें क्या होता है, जितने भी प्रशासनिक तंत्र के सिद्धांत तथा नियम का अध्ययन होगा या अध्यापन होगा या फिर क-, कोई भी अनुसंधान कार्य होगा लोक प्रशासन के बारे में, तो वो विषय के अंतर्गत यहाँ पर गिना जाएगा। और प्रक्रिया के बारे में यदि देखा जाए तो यहाँ पर सरकार द्वारा संपादित होने वाली प्रशासकीय कार्यों या क्रियाओं के रूप में भी लोक प्रशासन अपनी उपस्थिति दर्ज करवाता है, तो ये एक क्रिया के रूप में भी हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ पर लोक प्रशासन के दो रूप हो गए हैं, स्वरूप या रूप। अब प्रकृति की बात करते हैं तो अभी हम देखेंगे प्रकृति भी किस प्रकार की है लोक प्रशासन की। अब आ जाते हैं, अब हम देखते हैं यहाँ पर लोक प्रशासन का अर्थ। तो लोक प्रशासन के अर्थ को हम यहाँ पर समझेंगे दोस्तों। देखिए ये हमारा लोक प्रशासन है, लोक प्रशासन है तो लोक प्रशासन का हम अर्थ समझने का प्रयास करेंगे। अब जो लोक प्रशासन है उसे हम दो तरीके से यहाँ पर समझ सकते हैं। कैसे, एक तो विस्तृत अर्थ हो सकता है इसका और एक संकीर्ण अर्थ, यानी कि बहुत ही कम यानी सीमित मात्रा में। यदि अगर विस्तृत अर्थ की बात की जाए तो यहाँ पर सरकार की विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और उनकी जितनी भी गतिविधियाँ हैं, जैसे विधायिका की हो गई और कार्यपालिका और न्यायपालिका की, तो जितनी भी गतिविधियाँ हैं, ये अगर ये तीनों गतिविधियाँ हैं तो विस्तृत अर्थ यहाँ पर कहलाएगा। जैसे कि आपने इकोनॉमी में भी पढ़ा होगा तो इसी प्रकार का यहाँ पर है, तो उसमें भी समष्टि इस प्रकार के यहाँ पर इकोनॉमी के भी यहाँ पर दो अर्थ रहते हैं। उसके बाद में यहाँ पर देखेंगे संकीर्ण अर्थ। संकीर्ण अर्थ में यहाँ पर केवल सरकार की जो कार्यकारी शाखा होती है, यानी जो नीति का क्रियान्वयन होता है, तो वही शाखा की यहाँ पर गतिविधियाँ यहाँ पर शामिल होगी। अब यहाँ पर आप कुछ व्यक्तियों के भी नाम लिख सकते हैं कि ये जो दृष्टिकोण है तो इसका जो समर्थन है वो कौन करते हैं, तो ये दृष्टिकोण का जो समर्थन है वुड्रो विल्सन और ये पिफनर, एल डी वाइट। तो ये तीन का आपको यहाँ पर नाम याद रखना है। और ये दृष्टिकोण का है जो संकीर्ण अर्थ वाला जो दृष्टिकोण है, तो इसे यहाँ पर इसका जो समर्थन प्राप्त है वो साइमन, गुलिक और विलोबी, यानी कि ये इनका मानना है कि जो प्रशासन है उसका संकीर्ण अर्थ होता है और इन व्यक्तियों का मानना है कि प्रशासन का विस्तृत अर्थ होता है। ठीक है, तो हम, हमें यहाँ पर इसी प्रकार से यहाँ पर ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए अब आपसे अगर अर्थ पूछा जाए थ्री मार्कर में तो आप ये इतना बड़ा आंसर यहाँ पर लिख सकते हो, चाहे तो इसमें से किसी एक या दो वैज्ञानिक का नाम लिख सकते हो या फिर व्यक्ति का नाम लिख सकते हो इसमें से भी। ठीक है, तो ये दृष्टिकोण किसका है और उसमें क्या बात यहाँ पर कही गई है, तो ये आप इतना थ्री मार्कर में यहाँ पर लिख सकते हो। तो ये प्रश्न आपसे यहाँ पर फाइव मार्कर में नहीं पूछा जाएगा या इलेवन मार्कर में भी नहीं पूछा जाएगा। यदि इलेवन मार्कर में यदि पूछा जाता है तो वो किस प्रकार से पूछेंगे कि लोक प्रशासन क्या है, इसका अर्थ समझाइए तथा लोक प्रशासन के क्षेत्रों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो इस प्रकार से यहाँ पर प्रश्न बन सकता है। तो हम आपको प्रश्न भी बताते जा रहे हैं। अब देखिए ये जो प्रश्न है दोस्तों, तो ये है लोक प्रशासन का क्षेत्र। तो इसे आपको यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर समझना होगा कि लोक प्रशासन का क्षेत्र क्या होता है। तो लोक प्रशासन के क्षेत्र को यहाँ पर कितने मार्कर में ये पूछा जा सकता है। देखिए उसी प्रकार से हमने यहाँ पर डिजाइन किया है कि आपका अगर फाइव मार्कर में अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप इस प्रकार से ये पूरा यहाँ पर लिख सकते हो। लास्ट में हमने निष्कर्ष भी लिख दिया है। अब देखिए जैसे कि अगर लोक प्रशासन के क्षेत्र की बात की जाए तो यहाँ पर है प्रकृति व्यापक है इसकी, यानी कि जो इसका रूप है यानी देखने का जो नजरिया है वो क्या है, बहुत ही व्यापक है। बाकी जो इसका जो क्षेत्र है वो संकुचित है। तो ये किसने कहा था, ये एल डी वाइट का कहना था। तो अब यहाँ पर देखते हैं जैसे प्रकृति की बात की जाए तो लोक प्रशासन में सभी क्रियाएं होती है। आपने अभी देखा कि लोक प्रशासन में जितनी भी विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, तो ये सभी गतिविधियां यहाँ पर शामिल होती है। और यदि क्षेत्र की बात की जाए तो उनका जो प्रयोजन है घोषित नीतियों का क्रियान्वयन करना है, यानी कि वर्तमान में जो घोषित नीतियाँ है, यानी कि जो नीति सरकार द्वारा बनाई गई है केवल उन्हीं का यहाँ पर क्रियान्वयन किया जाएगा। जबकि आपने देखा है कि लोक प्रशासन का अर्थ क्या है कि लोगों के हित में कार्य करना, यानी सार्वजनिक कार्य करना। तो यहाँ पर कभी-कभी कुछ विशेष व्यक्तियों के लिए भी नीतियाँ यहाँ पर बनाई जाती है, तो उसका क्षेत्र क्या हो गया, संकुचित हो गया। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट की कि प्रकृति एवं क्षेत्र दोनों संकुचित, यानी अब दोनों संकुचित, ये किसने कहा है, मार्क, मार्क्स और साइमन ने। तो ये दो व्यक्तियों ने ये कहा है प्रकृति एवं क्षेत्र दोनों इसके संकुचित है। तो ये आपको ये वाला क्वेश्चन अच्छे से यहाँ पर तैयार कर लेना है। एज इट इज आप ऐसा का ऐसे ही लिख सकते हो। आपको यदि फाइव मार्कर में क्वेश्चन आता है तो आप एज इट इज ऐसा का ऐसे ही यहाँ पर लिख सकते हो। अब इसे ये क्वेश्चन इलेवन मार्कर में कैसे बनेगा दोस्तों, यहाँ पर पूछ लेंगे कि लोक प्रशासन का विस्तृत अर्थ समझाते हुए उसके क्षेत्रों का वर्णन कीजिए। ठीक है, तो हम आपको यहाँ पर यह भी बता रहे हैं कि प्रश्न किस प्रकार से यहाँ पर बन सकते हैं, या फिर लूथर गुलिक ने क्या कहा है प्रशासन के क्षेत्र के बारे में, तो उनके विचार यहाँ पर बताइए। तो थ्री मार्कर में या फाइव मार्कर में भी इसे पूछ सकते हैं। तो आप यहाँ पर थोड़ा सा लोक प्रशासन के बारे में लिख सकते हैं, फिर उनका थोड़ा सा क्षेत्र यहाँ पर बता सकते हैं। ठीक है, अभी जो विस्तृत अर्थ और संकीर्ण अर्थ वाली जो संकल्पना है तो वो भी लूथर गुलिक की ही संकल्पना है। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं प्रकृति संकुचित ठीक है, अभी हमने यहाँ पर सेकंड पॉइंट डिस्कस नहीं किया है। अभी देखिए यहाँ पर प्रकृति एवं क्षेत्र दोनों क्या है, संकुचित है। तो ये मार्क्स और साइमन का कहना है। तो यहाँ पर सार्वजनिक नीतियों से संबंधित विषय यहाँ पर आते हैं, यानी कि जो मार्क्स है, साइमन है, उन्होंने कहा है कि लोक प्रशासन के अंतर्गत वे विषय आते हैं जिनका संबंध सार्वजनिक नीतियों से है, यानी कि सार्वजनिक नीतियों से संबंधित यदि कोई सी योजना बनाई जाएगी तो वो यहाँ पर इस क्षेत्र के अंतर्गत यहाँ पर गिनी जाएगी। तो ये इनका मानना था। अब नेक्स्ट हम यहाँ पर देख लेते हैं कि प्रकृति संकुचित एवं क्षेत्र व्यापक। अब प्रकृति यहाँ पर संकुचित है, अब क्षेत्र क्या है, व्यापक है, यानी कि जो इसका जो क्रियान्वयन है ये व्यापक तौर पर यहाँ पर किया जाता है। ये लूथर गुलिक का यहाँ पर कहना है। तो ये इनका आपको अच्छे से यहाँ पर नाम याद रखना है, ठीक है। तो स्पेशली आपसे इनका भी यहाँ पर पूछा जा सकता है थ्री मार्कर में कि लूथर गुलिक के क्या विचार हैं लोक प्रशासन के बारे में। तो इन्होंने कहा है कि निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति। देखिए निर्धारित उद्देश्य की यहाँ पर बात आ जाती है, यानी कि जो हमने उद्देश्य या फिर जो योजना वहाँ पर बना दी है तो उसी को ध्यान में रखते हुए वहाँ पर कार्य किया जाएगा। तो ये इसका यहाँ पर स्वरूप या प्रकृति यहाँ पर हो गई है। बाकी जो कार्य होगा, कार्य की पूर्ति करना, ठीक है, कार्य की पूर्ति करना, तो ये यहाँ पर क्या हो गया, क्षेत्र क्या हो गया, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अन्य लोगों की भी सहभागिता की यहाँ पर आवश्यकता पड़ेगी जब हम कार्य की पूर्ति करेंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए निर्धारित उद्देश्य यानी कि उद्देश्य तो यहाँ पर या फिर जो भी योजनाएँ होती हैं वो सरकार द्वारा बना दी गई है। अब उसका जो क्रियान्वयन है या फिर उनके जो कार्य की पूर्ति है तो वहाँ पर एक व्यक्ति तो करेगा नहीं, तो इसलिए यहाँ पर क्षेत्र यहाँ पर इसका क्या होगा, व्यापक हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करते हैं कि प्रकृति एवं क्षेत्र दोनों व्यापक, तो ये कहा है डिमोक और पीफनर ने। तो इन्होंने क्या कहा है कि lokprashashan का अर्थ सरकार का कार्य करना है। तो इन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि लोक प्रशासन का जो अर्थ होता है वो सरकार का कार्य करना होता है, चाहे चाहे वहाँ जो काम है, चाहे वहाँ जो कार्य है वो स्वास्थ्य प्रयोगशाला में एक्सरे मशीन का कार्य हो, चाहे टकसाल में सिक्के बनाना हो, या चाहे किसी भी प्रकार का वहाँ पर कार्य हो, तो ये क्या है, सरकार का यहाँ पर कार्य करना ये होता है। तो ये यहाँ पर प्रकृति और क्षेत्र दोनों ही क्या हो गए, यहाँ पर व्यापक हो गए हैं। अब दोस्तों इन परिभाषाओं के आधार पर हम यहाँ पर कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं। अब कुछ निष्कर्ष हम किस प्रकार से निकाल सकते हैं कि लोक प्रशासन का जो क्षेत्र है वो व्यापक है, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा है कि जो लोक प्रशासन का क्षेत्र है वो व्यापक है। हमने इससे पहले वाले वीडियो में भी आपको बताया था कि जो प्रशासन है, प्रशासन का क्षेत्र भी यहाँ पर व्यापक है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यहाँ कार्यपालिका, व्यवस्थापिका, न्यायपालिका के कार्यों का अध्ययन है, किंतु व्यवहार में ये केवल कार्यपालिका को प्राथमिकता देता है। व्यवहार की यदि बात की जाए तो यहाँ पर सभी जितने भी हमने यहाँ पर क्षेत्र देखे हैं तो सारे क्षेत्र का हमने यहाँ पर कंक्लूजन लिख दिया है, यानी कि उसका निष्कर्ष निकालकर हमने यहाँ पर रख दिया है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर है, क्योंकि ये प्राथमिकता किसे देता है, कार्यपालिका को, यानी कार्य नहीं होगा तो यहाँ पर लोक प्रशासन का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है।
ठीक है दोस्तों, अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट चीज़ें हम यहाँ पर देखते हैं। अब देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें हैं क्योंकि हमारे सिलेबस में लिखा है कि प्रशासन या लोक प्रशासन की प्रकृति, ठीक है, तो वहाँ पर लोक प्रशासन की प्रकृति के ही बारे में पूछा गया है। तो लोक प्रशासन की प्रकृति या स्वरूप को हम यहाँ पर इन बिंदुओं के आधार पर यहाँ पर समझ सकते हैं। प्रबंधकीय दृष्टिकोण, एकीकृत दृष्टिकोण, कला के रूप में और विज्ञान के रूप में, यानी कि विज्ञान के रूप में भी लोक प्रशासन को परिभाषित किया जाता है, कला के रूप में भी। तो ये जो दोनों पॉइंट है, ये तीनों पॉइंट है सामाजिक विज्ञान के रूप में, तो ये तीनों पॉइंट हम अगले नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर कवर करेंगे और लास्ट में इनके थ्री मार्कर भी आपको यहाँ पर बताएंगे। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम देखेंगे यहाँ पर प्रबंधकीय दृष्टिकोण और उसके बाद में देखेंगे एकीकृत यहाँ पर दृष्टिकोण। तो इन दोनों की यहाँ पर बात करेंगे। देखिए अब हम आ जाते हैं प्रबंधकीय दृष्टिकोण। अब प्रबंधकीय दृष्टिकोण में हम यहाँ पर देखेंगे ये जो मत है, यानी जो प्रबंधकीय दृष्टिकोण का जो मत है। अब देखिए जैसे प्रबंधकीय दृष्टिकोण आपसे फाइव मार्कर में यहाँ पर पूछा जा सकता है और उसी आधार पर हमने ये वाला जो क्वेश्चन है इसे यहाँ पर फ्रेम किया है। ठीक है, और देखिए जैसे कि आप अभी आपका जो फाइव मार्कर का है तो उसमें आपकी शब्द सीमा बहुत कम कर दी गई है, तो ऐसा नहीं है कि आप डायग्राम नहीं बना सकते, आप छोटे-छोटे डायग्राम बना सकते हो, या जैसे कि जहाँ पर यदि कम वर्ड होते हैं आपके पास तो वहाँ पर आप डायग्राम से भी दर्शा सकते हो। तो यहाँ पर ये साइमन और लूथर गुलिक का यहाँ पर कहना है। देखिए जैसे क्या है, प्रशासन के अंतर्गत केवल प्रबंधकीय गतिविधियां यहाँ पर आती है, यानी कि जो प्रबंध से संबंधित होती है तो वो गतिविधियां यहाँ पर आती है। अब वो गतिविधियां कौन-कौन सी है, जैसे कि नियोजन, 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 यानी कि देखिए नियोजन यानी कि जो भी योजनाएं या फिर जो भी बनाई जाती है तो किसी विशेष उद्देश्य को यहाँ पर ध्यान में रखकर बनाई जाती है। उसके बाद में जो संगठन होता है तो वो भी किसी विशेष उद्देश्य को यहाँ पर ध्यान में रखकर बनाया जाता है। समन्वय यानी सभी का यहाँ पर सहयोग होना चाहिए, निर्देशन और नियंत्रण। ठीक है, तो ये सब प्रबंध की यानी कि इनका प्रबंध करना पड़ता है हमें। ठीक है, तो ये इनका अगर प्रबंध या सही तरीके से नहीं होगा तो ये कार्य यहाँ पर नहीं हो पाएंगे, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब दोस्तों बात करते हैं प्रशासन का संबंध कार्य करवाने से है। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर अच्छे से यहाँ पर ध्यान रखना है, जो प्रशासन का जो संबंध है वो कार्य करना नहीं है, यानी कि कार्य करना नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है, कार्य करवाना है। तो ये इन्होंने, ये इनका मत है प्रबंध के दृष्टिकोण के अंतर्गत साइमन और लूथर गुलिक का। अब दोस्तों यहाँ पर इसके कुछ तर्क भी दिए जाते हैं, तो अब इसमें तर्क क्या दिया जा सकता है, तो इसमें ये तीन पॉइंट हमने यहाँ पर तर्क के लिखे हैं। तो आपका ये फाइव मार्कर का क्वेश्चन यहाँ पर रेडी हो चुका है, डायरेक्ट आप एज इट इज ऐसा का ऐसे ही यहाँ पर लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये है, यहाँ दृष्टिकोण सत्तात्मक वर्चस्ववादी है, यानी कि इसमें सत्ता के उद्देश्य यहाँ पर संकलित है, सत्तावादी है, क्योंकि यहाँ पर क्या किया जा रहा है आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर सरकार का कार्य करवाना इससे मतलब है। ठीक है, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, कार्य करवाने से यानी कि कार्य करना नहीं है, कार्य करवाना है, तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद में यहाँ अलोकतांत्रिक व असमानता का पोषक है। अब यहाँ पर अलोकतांत्रिक यानी कि यहाँ पर लोकतांत्रिक की बात हो ही नहीं रही है और असमानता का यहाँ पोषक है, यानी कि यहाँ कुछ कुछ क्या है, कुछ कुछ जगह यहाँ पर असमानता की यहाँ पर बात आ जाती है।
उसके बाद में यहाँ पर सहभा सहभागिता को हतोत्साहित करता है, सहभागिता को भी हतोत्साहित करता है। देखिए जैसे कि आप यहाँ पर संगठन का देखोगे तो संगठन किसी किन्हीं मतलब कि चुने हुए व्यक्तियों द्वारा यहाँ पर बनाया जाता है, तो यहाँ पर सहभागिता नहीं होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। उसके बाद में यहाँ पर बात करते हैं, देखिए ये हमारे यहाँ पर तीन तर्क हो गए हैं। अब तर्क के बाद में हम यहाँ पर इसका निष्कर्ष इस प्रकार से लिख सकते हैं कि अतः इस दृष्टिकोण में निश्चितता, प्राधिकार और उत्तरदायित्व। देखिए यहाँ पर उत्तरदायित्व भी आ रहा है, प्राधिकार भी आ रहा है और निश्चितता, यानी क्योंकि क्योंकि देखिए यहाँ पर जो भी नीति वगैरह या फिर संगठन वगैरह बनाएंगे तो वो उद्देश्य के आधार पर ही होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर निश्चितता होगी। उसके बाद में यहाँ पर सुस्पष्ट इसका क्या होगा, विभाजन होगा। यहाँ प्रशासकीय, यहाँ प्रशासनिक विज्ञान के विकास में सहायक होगा, ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर प्रबंधकीय दृष्टिकोण है, यानी कि यहाँ पर कुछ भी चीज़ें जो होती है तो उसका पहले से यहाँ पर प्लानिंग की जाती है, उस आधार पर यहाँ पर कार्य किए जाते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं एकीकृत दृष्टिकोण की। तो यहाँ पर हम ये क्या देख रहे हैं, ये प्रशासन की प्रकृति देख रहे हैं। यानी कि अगर आपसे क्वेश्चन आता है, अगर 11 मार्कर में क्वेश्चन आता है कि प्रशासन की प्रकृति को समझाइए, तो आप यहाँ पर अलग-अलग पॉइंट इनमें से दो दो तीन तीन पॉइंट आप निकाल निकाल कर लिख सकते हो, या फिर इतना सा इसका एकीकृत दृष्टिकोण के बारे में समझा सकते हो। और जो प्रबंधकीय दृष्टिकोण है उसके बाद में विज्ञान के रूप में, कला के रूप में और सामाजिक विज्ञान के रूप में, तो वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। जो अभी हमने जो बाकी के तीन पॉइंट बताए हैं, अभी हम यहाँ पर एकीकृत दृष्टिकोण और प्रबंधकीय दृष्टिकोण यहाँ पर देख रहे हैं। तो देखिए प्रबंधकीय दृष्टिकोण के अंतर्गत प्रशासन संगठन द्वारा निर्धारित उद्देश्य की पूर्ति हेतु यहाँ पर संपादित गतिविधियां यहाँ पर सम्मिलित होती है। तो यहाँ पर जो होती है वो क्या संगठन द्वारा निर्धारित, यानी कोई भी संगठन है तो उन्होंने जो जो नीतियाँ यहाँ पर बनाई है या फिर जो जो उनके उद्देश्य है संगठन के, उनका जो ध्येय वाक्य है, तो उन्हीं आधार पर यहाँ पर वो कार्य करेंगे। तो यहाँ पर बात करते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है कि उच्च उच्च स्तर से लेकर निम्न स्तर तक कार्यरत समस्त कार्मिकों की क्रिया इसमें सम्मिलित होती है। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पर लिपिक, तकनीक, तकनीकी, श्रमिक और प्रबंधकीय वर्ग इसके अंतर्गत यहाँ पर आते हैं। तो यह यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ जो दृष्टिकोण है वो सभी क्षेत्रों में समान रूप से प्रयुक्त नहीं किया जा सकता, तो वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। देखिए यहाँ जो दृष्टिकोण है वो सभी क्षेत्रों में असमान है। क्यों? क्योंकि ये दृष्टिकोण सभी क्षेत्रों में समान रूप से प्रयुक्त नहीं किया जा सकता है, क्योंकि प्रशासन का जो जो रूप है उसकी विषय वस्तु के अनुसार यहाँ पर बदलता रहता है। तो ये प्रशासन का जो रूप है विषय वस्तु के आधार पर यहाँ पर बदलता रहता है। जैसे कि अलग-अलग संगठन है, यानी जो महिला संगठन है तो वो महिलाओं के हित के लिए कार्य करेंगे, जो बाल, जो बाल संगठन है तो वो बालक के अधिकारों के लिए वहाँ पर कार्य करेंगे। तो इसी प्रकार के अलग-अलग संगठन रहते हैं, तो इसी कारण इसे एकीकृत कहा गया है, यानी कि एक व्यक्ति या फिर एक संगठन मिलकर यहाँ पर बनाया जाता है। अब इसके बारे में भी कुछ तर्क यहाँ पर दिए जाते हैं। तो इनके बारे में क्या तर्क दिया जाता है, तो ये तर्क दिया जाता है कि यहाँ दृष्टिकोण लोकतांत्रिक है। तो ये दृष्टिकोण कैसा है दोस्तों, लोकतांत्रिक है। अब नेक्स्ट है पॉइंट हमारा कि प्रत्येक गतिविधियों का समान रूप से संचालन यहाँ पर होता है। तो यहाँ पर जितनी भी गतिविधियाँ होती है, यानी कि एक संगठन की जितनी भी गतिविधियाँ होगी वो समान रूप से वहाँ पर संचालित होगी। यहाँ पर सहभागिता व समूह गतिकी को यहाँ पर प्रोत्साहन मिलता है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर सहभागिता का भी कार्य आ गया और समूह, यानी कि समूह में ही वो कार्य करेंगे और सहभागिता भी यहाँ पर होगी। नेक्स्ट है कि यहाँ उच्चस्थ अधीनस्थ संबंधों को हतोत्साहित करता है, यानी कि ये सरकार की नीतियों को भी यहाँ पर हतोत्साहित करता है। ये आपको यहाँ पर ध्यान देना है, क्योंकि वो संगठन है वो अपने अनुरूप वहाँ पर कार्य करेंगे और सरकार वहाँ पर अपने अनुरूप वहाँ पर नीतियों का निर्माण करेगी। अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि इसका हम निष्कर्ष किस प्रकार से लिख सकते हैं। अतः समाज के अंतर्गत लोकतांत्रिक पर्यावरण, सहभागिता, प्रबंध आदि के कारण यह दृष्टिकोण सुदृढ़ सुदृढ़ स्थिति को प्राप्त कर रहा है। ठीक है, तो ये हमारा यहाँ पर हो गया है। अब यहाँ पर ये फाइव मार्कर में यदि एकीकृत दृष्टिकोण आता है तो ये आप लिख सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर प्रबंधकीय दृष्टिकोण आता है तो आप यहाँ पर लिख सकते हो। यदि प्रश्न ऐसा बनता है कि प्रशासन की प्रकृति, प्रकाशन जो लोक प्रशासन है, लोक प्रशासन की प्रकृति, प्रबंधकीय दृष्टिकोण और उसके एकीकृत दृष्टिकोण को यहाँ पर समझाइए, तो या फिर उसका तुलनात्मक अध्ययन कीजिए या फिर उनका मूल्यांकन कीजिए, तो आप एज it is ये कि यही पॉइंट यहाँ पर लिख सकते हो। अब निष्कर्ष की बात करते हैं कि दोनों का दृष्टिकोण अपना अपना महत्व रखता है, यानी कि जो दोनों ही दृष्टिकोण हैं वो अपना अपना महत्व यहाँ पर रखता है। अब इनमें कोई भी दृष्टिकोण अपने आप में पूर्ण नहीं है, यानी अपने आप में पूर्ण नहीं है, तो हमें यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मध्यम मार्ग यहाँ पर निकालना होता है, यानी कि हम किसी भी एक दृष्टिकोण का समर्थन नहीं कर सकते और किसी भी एक दृष्टिकोण को यहाँ पर नीचा नहीं बता सकते। तो यही होता है एक अधिकारी लेवल। ठीक है, यानी कि हमें उस हिसाब से सोचना है कि हमें मध्यम मार्ग यहाँ पर निकालना है। तो ये दोनों ही जो दृष्टिकोण है अपना अपना महत्व रखते हैं, अतः दोनों दृष्टिकोण को समन्वित कर संगठन के लिए उपयोगी बनाया जा बनाया जाना यहाँ पर तार्किक रहेगा। तो इस प्रकार का आप यहाँ पर निष्कर्ष लिख सकते हो। तो दोस्तों जो निष्कर्ष जो लिखा जाता है, यानी कि देखिए आप जो भी क्वेश्चन लिखोगे तो उसके बाद में आपको एक निष्कर्ष छोटा सा आपको लिखना है। अब तो जैसे कि समय जो शब्द सीमा है वो यहाँ पर आपको कम कर दी गई है, समय भी आपके पास कम रहेगा, तो आपको क्या करना है, एक से दो लाइन, ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो लाइन में आपको यहाँ पर निष्कर्ष लिखना है और बहुत ही to the point, to the point आपको आपने जो आंसर है वो यहाँ पर तैयार करना है। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पर आ गया है। और दोस्तों देखिए जैसे कि कुछ कुछ चीज़ें समझाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम भी आ जाती है, तो आप खुद से भी यहाँ पर थोड़ा सा पढ़ के आया कीजिए। तो ऐसा देखिए जैसे कि हम भी ये जो सब्जेक्ट है या ये विषय है तो पहली ही बार पढ़ रहे हैं और इतने सारे विषय को एक व्यक्ति कैसे कवर करा सकता है। ठीक है, तो हम भी जो ये सब्जेक्ट है या ये विषय है तो इसमें माहिर तो है नहीं, तो आपको क्या करना है, ये जो टॉपिक है तो ये टॉपिक आपको भी थोड़ा सा यहाँ पर पढ़कर आना है और यहाँ पर ये नोट्स से आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये प्रयास सिर्फ हम इसलिए कर रहे हैं ताकि आपको यहाँ पर नोट्स बनाने में प्रॉब्लम ना हो। अब इससे आपको क्या है आइडिया यहाँ पर लग जाएगा किस प्रकार से नोट्स बनाए जाते हैं, किस कौन कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट होते हैं, कौन कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा लोक प्रशासन का हो गया है और आप हमारे टेलीग्राम, फेसबुक और Whatsapp group से जुड़ सकते हो। वहाँ पर हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ पर शेयर करते हैं और देखिए जो काम की चीज़ें होती है वही वहाँ पर शेयर करते हैं। और ये प्रयास आपको कैसा लग रहा है आप बता सकते हो। और दोस्तों हम कल से संविधान का भी स्टार्ट करेंगे, यानी कि संविधान का मेन्स का स्टार्ट करेंगे, जो कि यूनिट वन, टू और थ्री में जो संविधान इंक्लूड है तो वो हम यहाँ पर पूरा यहाँ पर करेंगे। तो हमारे अब मेंस की दो क्लासेस यहाँ पर चलेगी, तो हम यहाँ पर कल से संविधान भी स्टार्ट करेंगे और हमारा प्रशासन भी यहाँ पर चल रहा है। तो ठीक है दोस्तों, तो हम यहाँ पर जितना जल्दी हो सके आपका यहाँ पर कंप्लीट कराने का प्रयास करेंगे। तो इस प्रकार से आप नोट्स यहाँ पर अपने बना सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और आप हमारे ग्रुप से जुड़ जाइए और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको वहाँ पर लिंक मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।